हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 8 exercise 8.3 question number first. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Exercise 8.3 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो फर्स्ट एंड सेकंड है ना उसको सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो देखिए बच्चे Exercise 8.3 है क्या, तो बच्चे Exercise 8.3 और Exercise 8.4 दोनों में ना बच्चे हम लोग क्या करेंगे, Trigonometric Ratio का आ, कुछ स्पेसिफिक एंगल पे क्या होता है, वैल्यू होता है, उस वैल्यू को हम लोग याद करेंगे और उस वैल्यू का यूज़ करके हम लोग क्या करेंगे, Exercise 8.3 और Exercise 8.4 को सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो बच्चे आप लोग को ना ये ना वैल्यू ना याद होना चाहिए। कोई पूछेगा ना कि बताओ साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, तो आप बोलोगे सर रूट थ्री बाई टू। को, कोई पूछेगा नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है, तो आप बोलोगे सर नॉट डिफाइंड। कोई कोई बोलेगा सेक 45 का वैल्यू क्या होता है, तो आप बोलोगे सर रूट टू। तो बच्चे ये आप वैल्यू कैसे याद करोगे, इसके लिए ना क्या किया है मैंने पहले से ही वीडियो बना दिया है आप लोगों के लिए, आप लोग उस वीडियो को देख सकते हो और उसका वैल्यू याद कर सकते हो। बच्चे उस वीडियो का ना लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग उसको पढ़ करके समझ सकते हो। और उस वीडियो में मैंने बताया है ना कि कैसे आप इस टेबल को आप with in four to five minutes के अंदर क्या क्या कर सकते हो, इस टेबल को बना सकते हो। तो देखिए बच्चे अगर आप लोग को याद करना है ना तो आप लोग याद कर लीजिए, सिंपल सा ऐसे ही याद करिएगा, zero one by two one by root two root three by two one. कैसे याद करोगे आप लोग, सिंपल से याद करिए, zero one by two one by root two root three by two one, zero one by two one by root two root three by two one. फिर बस इसको, इस लाइन को बस याद करना है, बस इस लाइन को याद करना है। इस लाइन को याद करने के बाद उसको फिर उल्टा लिख दो, यहाँ पर वन को लिख दो, यहाँ पर रूट थ्री को लिख दो, यहाँ पर वन बाई रूट टू को, यहाँ पर वन बाई टू को, यहाँ पर जीरो को। तो बच्चे पहले वाला जो वैल्यू होगा वो साइन थीटा का वैल्यू होगा, दूसरा वैल्यू जो होगा वो कॉस थीटा का वैल्यू होगा। और टेन थीटा का वैल्यू क्या होता है बच्चे, टेन थीटा ना बच्चे, टेन थीटा ये होता है sine theta upon cos theta, मतलब कि साइन थीटा के वैल्यू को कॉस थीटा के वैल्यू से अगर डिवाइड कर दोगे ना तो जीरो बाय वन जीरो होता है, one by two divide by root three by two one by root three होता है, this one divide by this one cut के पूरा वन हो जाएगा, this one divide by this one root three आएगा, और one divide by zero one divide by zero बच्चे नॉट डिफाइंड होता है। तो आपको ऐसे ही वैल्यू याद करना है। मैंने उस वीडियो में बताया है कि आप कैसे इसको सॉल्व करेंगे और समझेंगे, तो बच्चे आप उसको ऐसे करके बना सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, Exercise 8.3 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को सॉल्व करते हैं और समझते हैं। तो देखिए बच्चे पहला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, पहला क्वेश्चन है choose the correct option from the following. अब इसमें से ऑप्शन चूज करना है कि इसको सॉल्व करने पर कितना आएगा। तो बच्चे आप लोग को तुक्का नहीं मारना है कि चलो इसको ना तुक्का मार दो, नहीं बच्चे हम लोग को सॉल्व करना है और फिर आंसर को टिक करना है। तो देखिए बच्चे कैसे सॉल्व करेंगे, तो समझिएगा कि यहाँ पर बच्चे पहली बार ना क्वेश्चन लिखते हैं, पहली बार क्या कहते हैं क्वेश्चन लिखते हैं। तो यहाँ पर one minus tan square forty five divide by one plus tan square forty five, ठीक है। वन को तो वन लिख दिए, माइनस को माइनस लिख दिए। टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू बच्चे वन होता है, कितना होता है वन होता है। जब आप देखोगे ना, जब आप याद करोगे ना तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू कितना होता है बच्चे, यहाँ पर जब आप देखोगे तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन होता है, कितना होता है वन होता है। देखिए टेन फोर्टी फाइव कितना होता है वैल्यू वन होता है, तो आप यहाँ पर वन टू दी पावर टू कर दोगे, ठीक है ना, क्योंकि पावर टू, क्योंकि यहाँ पर ऊपर में टू था ना इसलिए टू कर दोगे, upon one plus tan forty five ही है, one to the power two.
वन को वन कर दिया, माइनस को minus, one to the power two, इसका मतलब होता है कि वन को आपको one to the power two का मतलब होता है, ऐसा नहीं कि वन इंटू टू तो टू हो जाएगा, नहीं बच्चे बिल्कुल गलत है। One to the power two का मतलब होता है कि वन इंटू वन, वन को आपको टू टाइम्स लिखना है तो वन होता है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन माइनस वन, और यहाँ पर वन प्लस वन, इसको सॉल्व करने पर वन आएगा। तो वन माइनस वन जीरो होता है और वन प्लस वन टू होता है, तो जीरो बाई टू बच्चे जीरो होता है। कितना आता है, जीरो होता है। और जीरो कहाँ पर है, ऑप्शन जीरो है ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका सी आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है बच्चे, नेक्स्ट नेक्स्ट है two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree. तो पहली बार तो क्वेश्चन लिखेंगे two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree. तो बोलोगे ना कि टू को तो टू लिख दिए और टेन थर्टी का वैल्यू ना बच्चे, जब आप यहाँ देखोगे ना, आप यहाँ देखोगे तो टेन थर्टी का वैल्यू क्या होता है बच्चे, वन बाय रूट थ्री होता है। कितना होता है, वन बाय रूट थ्री होता है। तो आप बोलोगे कि tan thirty one by root three upon one minus tan thirty one by root three to the power two होता है। तो अब आप बोलोगे कि टू मल्टीप्लाई वन टू होता है अपॉन रूट थ्री, डिवाइड का साइन है, वन बाय वन को वन लिख दिया, माइनस को minus, one by root three to the power two. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि वन बाय रूट थ्री को आपको टू टाइम्स लिखना है। वन इंटू वन वन होता है, root three root three three होता है, तो कितना आ जाएगा बच्चे, वन बाय थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर आप बोलोगे कि यहाँ पर टू बाय रूट थ्री है अपॉन, इसको सॉल्व करेंगे ना तो इसको देखिए थ्री वन जा थ्री माइनस है तो माइनस वन वन जा वन और वन थ्री जा थ्री। तो देखिए अब यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ तो बोलोगे ना कि यहाँ पर है two upon root three upon three minus one two by three है। देखिए नंबर क्या है, डिवाइड के भी डिवाइड में है ना, तो ये टू बाय रूट थ्री ये डिनोमिनेटर में चला गया न्यूमरेटर में, और यहाँ पर टू है। यहाँ से क्या होगा बच्चे, ये टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बच गया बच्चे, थ्री बाय रूट थ्री। और जब आप चेक करोगे ना आंसर, तो यहाँ पर किसी में कहीं पर भी थ्री बाय रूट थ्री है नहीं, यहाँ पर वैल्यू दिया हुआ है कि आप किसी का वैल्यू लिखे तो आप बोलोगे ना कि ना आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर बोलोगे कि सर यहाँ पर ना डिनोमिनेटर में ना रूट का टर्म आ गया, तो रूट का टर्म कभी रहता नहीं है नीचे में, तो आप बोलोगे कि इसको हटाने के लिए, इसको हटाने के लिए आप यहाँ पर रूट थ्री से मल्टीप्लाई और डिवाइड करोगे, तो यहाँ पर आ गया बच्चे थ्री रूट थ्री और root three root three three होता है। तो यहाँ देखोगे ना तो बोलोगे ना कि ना थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया। अब देखिए अब आगे बनाते हैं, आगे बोलोगे कि यहाँ पर क्या आ गया बच्चे, यहाँ पर आ गया रूट थ्री। रूट थ्री किसका वैल्यू होता है बच्चे, तो रूट थ्री होता है बच्चे टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है। किसका होता है, टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है। और टेन सिक्सटी देखोगे ना तो यहाँ पर आंसर क्या है, टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी बच्चे आंसर है आपका सी ऑप्शन। तो आपका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चे, यहाँ पर सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो बच्चे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ये फर्स्ट और सेकंड क्या होता है बच्चे, ओवर होता है। आई थिंक आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट और सेकंड ये समझ में आया होगा। बच्चे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, Exercise 8.3 के क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करेंगे और समझेंगे। बच्चे जो Exercise 8.3 का जो नोट्स है ना बच्चे, वो आपको जब मैं क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ाऊंगा ना तो उस वीडियो के एंड में क्या होगा, आपको Exercise 8.3 का आपको नोट्स प्रोवाइड होगा। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा और आपको आज कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है ना तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.